Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के सामान्य भूगोल के नेक्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ। देखिए, इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। देखिए, अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देख कर जाएँ, इससे आपको निश्चय लाभ होगा। देखिए, आपने भले ही पढ़ लिया हो, लेकिन ये सीरीज को आप रिवीजन के तौर पर ज़रूर लीजिएगा। जब आप खुद ही इसको पढ़ेंगे तो खुद ही आपको लगेगा कि मेरे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए, इस बुक में वही दिया है जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, और आप देख रहे हैं इसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी दोनों 144 पेज में है, ठीक है। ये बहुत ही पतली बुकलेट होती है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने एक कोटेशन से। देखिए, आज शिक्षक दिवस है तो मैं इसी के, के उपलक्ष्य में लेकर आई हूँ। देखिए, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को कौन नहीं जानता, ऐसा कोई हो ही नहीं सकता। आज फाइव पाँच सितंबर है, फाइव सितंबर है, तो मैं अपने शिक्षकों को प्रणाम कर रही हूँ, ठीक है। देखिए, आप देखिए इसमें क्या है। देखिए, गुरु के भीतर वह चुंबकीय शक्ति होती है जो अपने शिष्य को आकर्षित करती है, और इन्हीं शक्तियों के कारण शिष्य सांसारिक चुनौतियों पर विजय प्राप्त करता है, ठीक है। देखिए, आज जो भी मैं कुछ हूँ वो अपने में शिक्षक की वजह से ही हूँ, ठीक है। और जो आप भी अभी तक कुछ भी हैं वो आप भी अपने शिक्षक की वजह से हैं। देखिए, जो पहला शिक्षक है वो हमारे माता-पिता होते हैं, कहते नहीं है सबसे पहला गुरु जो होते हैं वो हमारे पेरेंट्स ही होते हैं, क्योंकि वही आपको सबसे पहले ए बी सी डी का खा गा ये आपको सिखाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने माता-पिता के को नमन करेंगे, फिर इसके बाद स्थान किसका आता है, गुरु का, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट भगवान का। तो आप अभी आज 5 सितंबर है तो आप अपने माता-पिता को, को नमन करिएगा, ठीक है। देखिए क्या है, देखिए गुरु ही है जिसकी वजह से आप कहीं भी पहुंच सकते हैं, क्योंकि आपको माँ-बाप के बाद सही रास्ते पर ले जाने वाला कौन होता है, एक वो केवल शिक्षक ही होता है, ठीक है। वरना इस दुनिया में कौन निस्वार्थ भाव से काम करता है तो अगर वो कह दो तो वो शिक्षक ही है, ठीक है। और आप देख रहे होंगे कि शिक्षक में एक अट्रैक्शन होती है, एक, एक अपने शिष्य को आकर्षित करने वाली क्षमता होती है, आप उसको ऐसे समझिए, ठीक है, ठीक है। और उनके और उनके जैसे आप क्या होते हैं, लोहे चुंबक को आकर्षित करते हैं, उसी तरीके से एक शिक्षक जो होते हैं वो अपने शिष्य को वो आकर्षित करते हैं, ठीक है। वो इस लायक बनाते हैं कि ये इस दुनिया में, इस दुनिया में वो सबसे लड़ सकें या जो भी चीज़ें हैं उसमें वो विजय प्राप्त कर सके। मीन्स कहने का मतलब है कि आप जो भी कर रहे हो या जो भी आज हो वो आप शिक्षक की वजह से हो। क्या आपको याद है जिसने ए बी सी डी पढ़ाया था वो शिक्षक को, हम्म, उसी ने आपको चलना सिखाया। माँ बाप तो सिखाते ही हैं, उस, उनको तो मैंने बोला है कि वो पहले गुरु हैं, लेकिन अगर उसके बाद कोई अगर स्थान आता है तो वो शिक्षक ही है। आपको नर्सरी या यू के जी में तो आपको शिक्षक ही बताते हैं ए बी सी डी का खा गा, क्योंकि अगर आप ये नहीं सीखेंगे तो आप वर्ड नहीं सीख पाएंगे, ठीक है, आप सेंटेंस भी नहीं सीख पाएंगे, ठीक है। तो हमारे, हमारे लाइफ में शिक्षक का बहुत ही रोल है, ठीक है। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने लेक्चर से।
आइए आज का टॉपिक हमारा है भौतिक विभाजन। ठीक, आज हम पढ़ेंगे भौतिक विभाजन के बारे में। देखिए इसके पहले हमने पढ़ा था भारत का सामान्य परिचय, जिसमें हम लोगों ने देखा था कर्क रेखा किन किन राज्यों से होकर गुजरती है और भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है और देशांतरी विस्तार क्या है और भारत के कौन कौन से पड़ोसी देश हैं, ये सब हम लोगों ने पहले लेक्चर में देख लिया है। ठीक है, देखिए आज हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे भौतिक विभाजन में, भारत की भूगर्भिक संरचना क्या है, ठीक है, और हिमालय के बारे में पढ़ेंगे कि हिमालय की उत्पत्ति कैसी हुई है और हिमालय की चोटियाँ कौन कौन सी है, क्योंकि इससे क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, और क्या पढ़ेंगे हम लोग, इसके दर्रे क्या हैं। इसी प्रकार हम लोग प्रायद्वीपीय भारत के लिए भी सब कुछ पढ़ेंगे। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए जिन लोगों को मेरी स्पीड थोड़ा ज़्यादा या कम लग रही है तो आपके फ़ोन में स्पीड घटाने और बढ़ाने का ऑप्शन रहता है, तो आप क्या कर लीजिएगा, अपने अनुसार जो भी आपको सही लगे आप स्पीड घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। ठीक है, और हाँ, आप लेक्चर बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि मेरा टारगेट है आप लोगों को यहीं पर ही याद कराना। हंड्रेड परसेंट आप सिर्फ यही याद करिए, यही आप सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए और जो कुछ भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा। ठीक है, ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है, देखिए भारतीय उपमहाद्वीपीय उच्चावच के दृष्टिकोण से विभिन्न स्थलाकृतियों का अनोखा मिश्रण है। यह भिन्न भिन्न समयांतरालों पर हुए भूगर्भिक हलचलों व बाह्य कारकों का सम्मिलित परिणाम है। ठीक है, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे भारत की भूगर्भिक संरचना। भारत की भूगर्भिक संरचना देखिए आप आज आप देख रहे हैं कि सेवन कॉन्टिनेंट है, लेकिन हाँ पहले ये सब नहीं थे। पहले केवल एक क्या था, पेंजिया था। क्या था, पेंजिया था। लेकिन कालांतर में इसमें विभाजन हुआ, डिवीजन हुआ, तो हमारा बन गया है अंगारा लैंड जिसे बोलते हैं लारेशिया, और एक बन गया है गोंडवाना लैंड बन गया। ठीक है, गोंडवाना लैंड बन गया। ठीक है, आप ये सब ध्यान रखिएगा। देखिए ये जो आपका अंगारा लैंड में क्या आएगा और गोंडवाना लैंड में क्या आएगा, इतना हम डिटेल में इसमें नहीं जा रहे हैं क्योंकि जब आप मेंस लिखेंगे तब वो आपके लिए वहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, लेकिन मैं सिर्फ आपको वही बता रही हूँ जिसको आप एग्जाम में आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपका प्री आसानी से निकल जाए। ठीक है, ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है, समझ गए, भारतीय भूगर्भिक संरचना का विकास पेंजिया के अंगारा लैंड जिसे बोलते हैं लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड के विभाजन से प्रारंभ होता है। ठीक है, ये आप देख रहे हैं पेंजिया का विभाजन एक होता है, एक हो गया अंगारा लैंड और एक हो गया है गोंडवाना लैंड में हो गया। ठीक है, अब देखिए क्या है, ये एक हमारा क्या है, पूरा चुंबकत्व है जिसको हम अध्ययन की शाखा है। देखिए क्या क्या है, देखिए इसमें क्या है, अल्फ्रेड विग्नर के महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत को प्रमाणित करने के आधार पर ये बनाया गया है। देखिए ये जो डिफिनीशन है, जो ये इनका जो थ्योरी है, कहने का मतलब है जो इनका थ्योरी है अल्फ्रेड विग्नर का, ये सब आप मेंस के लिए पढ़ेंगे। ठीक है, लेकिन प्री में आप बस मैं वही बताऊंगी, सिर्फ आप प्री के लिए मैं जो बता रही हूँ सिर्फ वही पढ़िए, आप ज़्यादा डिटेल के चक्कर में, में मत रहिए। ठीक है, ओके, और क्या है इसका, देखो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का जो अध्ययन है उसको भी हम क्या बोलते हैं, पूरा चुंबकत्व बोलते हैं। और क्या है ये पूरा चुंबकत्व, प्राचीन भूगर्भिक घटनाओं का अध्ययन में सहायक क्या करता है, कौन करता है, पूरा चुंबकत्व। चट्टानों और अवसादों के निर्माण के समय संरक्षित गुणों का जो अध्ययन है ये भी हमारा क्या है, पूरा चुंबकत्व के अंतर्गत आता है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं भारत के प्रादेशिक प्रदेश, प्रादेशिक नहीं प्राकृतिक प्रदेश। देखिए क्या होते हैं, कभी कभी कुछ, मिसप्रिंट हो जाता है बोलने में, तो आप इतना ज़्यादा डीप में मत लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन नेचर है, एरर है, ह्यूमन नेचर ही है कि गलतियाँ उनसे हो जाती है। तो मैं भी इंसान हूँ, कभी कभी वर्ड में थोड़ा पढ़ने में गलतियाँ हो जाती हैं, तो आप इतना सीरियस मत लीजिएगा, ठीक है। क्या है, भारत के प्राकृतिक प्रदेश है। देखिए ये जो टॉपिक है इतने, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसी से क्वेश्चन हमारे बनते हैं बनते हैं। जब मैं लेक्चर पढ़ा लूँगी, इसके सारे कंप्लीट कर लूँगी, तब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप जरूर लगाइएगा, तब आप खुद देखेंगे इस सेक्शन से हमारे कितने क्वेश्चंस बने हैं, ठीक है। ओके, पहला क्या है, भारत उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर भारत का विशाल मैदान, दक्षिण एवं मध्य भारत की पर्वत श्रेणियाँ एवं पहाड़ियाँ हम लोग पढ़ेंगे, कौन कौन सी पहाड़ियाँ हैं दक्षिण में। फिर पर्वत चोटियाँ हैं, कौन कौन सी चोटियाँ हैं, जैसे माउंट एवरेस्ट हो गई, कंचनजंगा हो गई, धौलागिरी हो गई, ये सब हम पढ़ेंगे। फिर घाटियाँ कौन कौन सी हैं, दर्रे, दर्रे कौन से हैं, नाथुला दर्रा, ठीक है, जेलिप्से दर्रा, तो ये सब हम लोग पढ़ेंगे। हिमरेखा व हिमनद के बारे में पढ़ेंगे, पठार कौन सा है, तटीय भाग कौन सा है, द्वीप समूह है, ये सब हम लोग डिटेल में अभी एक एक करके पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं भारत उत्तर का भा, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, ठीक है। देखिए क्या है, भारत के उत्तरी सीमा पर विस्तृत हिमालय भूगर्भीय रूप से युवा एवं बनावट के दृष्टिकोण से नवीन वलित पर्वत श्रृंखला है। यह प्र, प्र, यह पर्वत पश्चिम पूर्व दिशा में सिंधु नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक फैला। देखिए मैं आपको चित्र के माध्यम से समझा दे रही हूँ। देखिए क्योंकि चित्र के माध्यम से अगर एक बार आप समझ लेंगे डायग्राम के थ्रू तो आपको लंबे समय तक आपके माइंड में बना रहेगा, ठीक है। देखिए डायग्राम है, देख रहे हैं आप, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हिमालय की ये श्रेणी गई है, ये हिमालय की श्रेणी गई है, ठीक है, हिमालय की श्रेणी गई है। ये पूर्वांचल की, इसको क्या बोलते हैं, पहाड़ियाँ बोलते हैं। इस, इस जो नीचे की तरफ जो गया है इसको पूर्वांचल की पहाड़ियाँ बोलते हैं, ठीक है। देखिए जो हिमालय का जो विस्तार है आप देख रहे हैं कहाँ से कहाँ तक है आपका विस्तार, वेस्ट टू ईस्ट की तरफ हमारा विस्तार है। देखिए वेस्ट में आपने क्या देखा है, वेस्ट में हमारी कौन सी नदी बहती है, सिंधु नदी बहती है। देखिए जब मैं आपको नदियों का चैप्टर पढ़ाऊंगी तब आपको सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में डिटेल से बताऊंगी। देखिए वेस्ट में सिंधु नदी बहती है और वेस्ट में, ईस्ट में हमारे ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, जो कि आप देख रहे हैं ब्रह्मपुत्र नदी का मुड़ाव अरुणाचल प्रदेश से ही हमारा यूटर्न लेता है, ठीक है। देखिए ये सब एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी किस राज्य से यूटर्न लेती है, तो वो है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। तो हमने क्या बताया है, इसका विस्तार कहाँ है, वेस्ट टू ईस्ट में है, ठीक है। आप ये भी देख रहे हैं यहाँ पे जो इसकी जो चौड़ाई है ज़्यादा है, यहाँ पे जो इसकी चौड़ाई है लगभग ये 400 किलोमीटर चौड़ाई है। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है वेस्ट में, लेकिन जो हमारी ईस्ट में है आप देख रहे हैं ईस्ट आते आते इसकी चौड़ाई कम होती जाती है, लेकिन हाँ चौड़ाई तो कम हो रही है लेकिन इसकी ऊंचाई भी बढ़ रही है, इसकी ऊंचाई भी हमारी ज़्यादा है, ठीक है। तो इसकी हमारी जो हमारी अरुणाचल प्रदेश में चौड़ाई है 150 किलोमीटर इसकी, इसकी क्या है, ये चौड़ाई है। ये क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और आप क्या देख रहे हैं, देखिए जो इसका विस्तार है हिमालय का, यहाँ से ये ऐसे और यहाँ भी ऐसे है, ठीक है। देखिए जो ये रीजन है ये पाकिस्तान में आता है, तो पाकिस्तान में जो ये पहाड़ियाँ हैं इसको बोलते हैं सुलेमान की पहाड़ियाँ, और यही जो हम अफगानिस्तान में चला जाता है तो इसको बोलते हैं हिंदू कुश के पहाड़ियाँ। और यहाँ पे भी हमारा क्या है, नीचे तरफ चला आता है तो ये पूर्वांचल की पहाड़ियाँ बन जाती हैं। और जो ये लास्ट में ऐसे गया है ये इसको म्यांमार की पहाड़ियाँ बोलते हैं, यानी म्यांमार में इसको क्या बोलते हैं, अराकान योपा, अराकान योमा बोलते हैं, ठीक है। हिमालय पर्वत जो, जो हमारी गई है श्रेणी, इसको क्या बोलते हैं? अराकान योमा। और देखिए जो पूर्वांचल में जो पहाड़ियाँ हैं, इसको क्या क्या बोलते हैं, इसका जो स्थानीय नाम है, जैसे मिजोरम में मिजो पहाड़ियाँ बोलते हैं, नागालैंड में नागा पहाड़ियाँ बोलते हैं, अरुणाचल प्रदेश में इसको पटकाई पहाड़ी बोलते हैं। ये, ये हिमालय का ही पार्ट है, ठीक है, आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ओके। इतना मैंने आपको बता दिया। और हाँ देखिए यहाँ पे एक हमारा क्या है, यहाँ सबसे वेस्ट जो माउंटेन है नंगा माउंटेन है। कौन सा माउंटेन है? नंगा माउंटेन है। और यहाँ से ये वेस्ट में है, इसका जो विस्तार अगर पूछ लिया तो नंगा माउंटेन से स्टार्ट होकर यहाँ पे हमारा अरुणाचल प्रदेश से थोड़ा ऊपर है कौन सा, नामचा बरवा, नामचा बरवा तक इसका क्या है, विस्तार है, ठीक है, ओके, आप इतना ध्यान रखिएगा। और देखिए जो हिमालय की हमारी जो श्रेणियाँ हैं हमारी तीन है, मोस्टली से तीन है, लेकिन कहनों को चार हैं, ठीक है। एक होता है हमारा ट्रांस हिमालय, जिसको बोलते हैं पार हिमालय, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, पार हिमालय। दूसरा हम लोग क्या बोलते हैं, बृहद हिमालय। देखिए जो हमारा आपको दिखा दे रहे हैं जो ये अलग अलग कलर से, देखिए ये जो हमारा दिख रहा है आपको, ये इतना है, ये हमारा ट्रांस हिमालय या पार हिमालय बोलते हैं, जिनमें इनकी श्रेणी कौन कौन सी आती है, कराकोरम कई बार पूछा गया है, इसका, इसका एक, इसका उत्तर से दक्षिण का क्रम भी पूछ लेता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो क्या पूछता है, कराकोरम, फिर कराकोरम, फिर लद्दाख, फिर जास्कर, याद रखिएगा, कराकोरम लद्दाख जास्कर, कराकोरम लद्दाख जास्कर। इसका उत्तर से उत्तर से दक्षिण इसका क्रम याद कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए ये जो है हमारा ये ट्रांस हिमालय, ये पार हिमालय, लेकिन जो ये यहाँ पे है जो हमारा आउटर लेयर है इसको हम लोग बोलते हैं बृहद हिमालय। जो हमारे बीच में दिखते हैं इसको हम लोग बोलते हैं लघु हिमालय। जो सबसे नीचे है उसको बोलते हैं हम लोग शिवालिक हिमालय। क्या बोलते हैं? शिवालिक हिमालय, ठीक है, याद रखिएगा शिवालिक हिमालय, या इसको बोलते हैं बाह्य हिमालय। देखिए क्या होता है, देखिए जब कोई इसको देखिए इसको हम शिवालिक हिमालय को सब बाह्य हिमालय क्यों बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, बाह्य हिमालय। बाह्य हिमालय क्यों बोलते हैं, क्यों इसको बोलते हैं, क्योंकि आप जैसे ऐसे देख रहे हैं इसे राउंड बनाएंगे तो ये सर्कल ऐसे हुआ, ये सर्कल ऐसे हुआ, ये सर्कल ऐसे हुआ, तो देखिए ये अंदर ही तो हुआ, ये इतना काट दो, ये इतना ही दिख गया हिमालय। तो ये जो पार्ट है बृहद हिमालय क्या बोल, बोलेंगे, बृहद हिमालय को हम लोग क्या बोलेंगे बताइए, बृहद हिमालय को हम तो हिमाद्री बोलते हैं, और क्या बोलते हैं बताइए, और क्या बोलते हैं बृहद हिमालय को, हम्म आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और बृहद हिमालय को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बाहर बोलते हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, आंतरिक हिमालय, ठीक है, क्या बोलेंगे, आंतरिक हिमालय। क्यों बोलते हैं ये अंदर से, ऐसे ऐसे देखो आप आंतरिक, क्योंकि कई बार क्या होता है कंफ्यूजन हो जाता है, क्यों आप गलत ट्रिक करोगे कि ये बाह्य हिमालय है, वो ये इसको क्या बोल दोगे, बृहद को बाह्य हिमालय बोल दोगे, बृहद हिमालय को आप बाह्य हिमालय बोलोगे क्योंकि ये पहले आता है, आप ऐसे करोगे, लेकिन नहीं, आप जैसे आपने डायग्राम के थ्रू देख लिया है कि आपने ऐसे, तो ये पहले अंदर आएगा तो इसको बाह्य बृहद हिमालय को क्या बोलोगे, बाह्य बृहद हिमालय को आप आंतरिक हिमालय बोलोगे, ठीक है, ओके, ठीक है, इतना ही आपको हो गया। ओके, आइए अब हम लोग देखते हैं इसका, देखिए क्या है इसका मतलब समझ गए इसका, यह पश्चिम पूर्व दिशा में सिंधु नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक फैला है। अब देखिए हिमालय का भौतिक विभाजन, अभी हमने बताया ट्रांस हिमालय या पार हिमालय, फिर हमारा बृहद हिमालय या महान हिमालय, फिर लघु हिमालय या मध्य हिमालय, बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय। देखिए अब आपको आसान होगा ये सब माइंड में रखने में, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको अभी अभी मैप के थ्रू बता दिया है। और हाँ, आप सामने भी मैप अपने रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय में पढ़िए क्या है। देखिए ट्रांस हिमालय को भी हमने क्या बताया था, इसको पार हिमालय भी कहा जाता है। इसका जो निर्माण है टेथिस सागर के अवसादों में वलन के फलस्वरूप हुआ है। देखिए एक बात, एक बात और आप याद रखिए, जो हिमालय हमारा है वो आज भी हमारा ऊंचाइयों की ओर बढ़ रहा है, क्योंकि क्या है, जो हिमालय है ये, ये हमारा क्या है, युवा है, युवा है, यानी कि ये नया भी है और युवा भी है, ठीक है, युवा है, क्योंकि जो हिमालय ज़्यादा हमारा पुराना नहीं है, ये हमारा जो हिमालय है हमारा वो ज़्यादा हमारा पुराना नहीं है। क्यों, इसमें क्या हुआ है, ये हमारे पहले जहाँ पे हिमालय था वहाँ हमारे पहले टेथिस सागर रहा करता था, लेकिन जैसे मान लो यहाँ पे हमारी नदियाँ बह रही हैं तो नदियाँ अपने साथ क्या लाती हैं बहाकर, नदियाँ अपने साथ बालू लेकर आती हैं, बालू लाती हैं, कंकड़ पत्थर लेकर आती हैं, तो धीरे धीरे इसमें क्या कर देंगे, नदी में जमाव करती गई, जमा करती गई। जब चीज़ बहुत लंबे समय तक इसमें जब कुछ चीज़ जमाव करते जाते हैं तब हमारा क्या पड़ता है, प्रेशर पड़ता है और टेम्परेचर पड़ता है, तो हमारा क्या पड़ गया, फिर हमारा ये ये चीज़ हमारा क्या हो गया, शुक्रण हो गया, यानी वल, वलन हो गया, जिसकी वजह से हमारा क्या हो गया, हिमालय का निर्माण हो गया, ठीक है। देखिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप जानिए, ये सब आप मेंस के लिए जानिए, बट आप थोड़ा सा मोटा मोटा जानिए कि इसका निर्माण कैसे हुआ। मैं बता रही हूँ कि हिमालय आज जहाँ है वहाँ पहले टेथिस सागर हुआ करता था, ठीक है। तो टेथिस सागर में वलन के फलस्वरूप इसका इसका निर्माण हुआ, ठीक है। और क्या है, ट्रांस हिमालय हिमालय की सबसे प्राचीन श्रेणी है, ठीक है। ट्रांस हिमालय क्या है, हिमालय की सबसे प्राचीन श्रेणी है। देखिए इसकी श्रेणियों के बारे में हमने बताया था कराकोरम, लद्दाख, जस्कर। अब जो मैंने मैप बताया था वही अपने आप माइंड में रखिएगा। और कैलाश श्रेणी, देखिए इसके कैलाश श्रेणी भी है, ट्रांस हिमालय पर्वतमाला के पश्चिम में स्थित है। देखिए इसमें एक, एक बात और ध्यान रख लीजिए, जो हमारा ट्रांस हिमालय है इसमें कोई वन वन नहीं पाए जाते हैं। क्यों नहीं पाए जाते हैं? क्योंकि ये पूरा जो एरिया है हिमाच्छादित है, यानी कि इसमें हिम पाया जाता है, सारा हर जगह यहाँ पे आइस ही रहती है, तो आइस में ये कोई भी वन नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि ट्रांस हिमालय में वन क्यों नहीं पाए जाते, क्यों नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि ये पूरा हिम एरिया है, ठीक है। अब आइए हम देखते हैं बृहद हिमालय, जिसको हम लोग बोलते हैं आंतरिक हिमालय, कई बार पूछा गया है, क्या बोलते हैं, आंतरिक हिमालय, और इसको बोलते हैं हिमाद्री, क्या बोलते हैं, हिमाद्री। कई बार इस भी क्वेश्चन इससे बने हुए हैं, ठीक है, याद रखिएगा। आइए देखते हैं महान हिमालय, जिसे हिमाद्री भी कहा जाता है, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, जिस इसके क्रोड में आग्नेय शैलों एवं पार्श्व भाग में कायांतरित व अवसादी चट्टानें या शैल पाई जाती हैं, जो ग्रेनाइट तथा गैब्रो नामक चट्टानों के रूप में है। किसके रूप में है? ग्रेनाइट तथा गैब्रो नामक चट्टानों के रूप में है। अब देखो इसका भी हमने बताया था, इसका पश्चिम में नंगा पर्वत यानी सिंधु नदी से लेकर पूर्व में नमचा बरुआ जो अरुणाचल प्रदेश तक इसका क्या है, विस्तार है, याद रखना। देखिए अब आपको आसानी होगी, आसानी हो रही होगी, एक बार मैंने आपको मैप से समझा दिया, ठीक है। इसका जो निर्माण है बृहद हिमालय का पूछ लिया जाता है, ओलिगोसीन युग में इसका निर्माण हुआ है। इसके जो अन्य नाम क्या है, ग्रेट हिमालय, ग्रेट मतलब महान हिमालय, हिमाद्री, आंतरिक हिमालय, ठीक है। इसकी जो चोटियाँ कौन कौन सी हैं, धौलागिरी और अन्नपूर्णा, ये नेपाल में स्थित चोटियाँ हैं। हिमालय की दूसरी प्राचीन श्रेणी है, ये जो हमारे क्या है, हिमालय की दूसरी प्राचीन श्रेणी है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट हम देखते हैं बृहद हिमालय की प्रमुख चोटियां कौन कौन सी हैं। देखिए जो सबसे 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 ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट विश्व की सर्वोच्च चोटी है, ठीक है।
देखिए इसकी जो मीटर की ऊंचाई है पूछ लिया जाता है, इसकी ऊंचाई कितना है बताइए, 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है। किसके द्वारा घोषित है? नेपाल एवं चीन द्वारा घोषित है, ठीक है। माउंट गाडविन ऑस्टिन भारत की सबसे ऊंची चोटी है जो कि लद्दाख में है। कहाँ है? केटू इसको बोलते हैं, केटू भी, जो कि लद्दाख में है, भारत में है, ठीक है। अगर भारत में पूछा जाए कि अगर ये आपको जोर देकर पूछा जाए कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तब बताएंगे माउंट गाडविन ऑस्टिन। लेकिन अगर पूछा जाए विश्व की सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो आप क्या बताएंगे? माउंट एवरेस्ट बताएंगे। आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ओके। आप देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि एग्जाम में इससे क्वेश्चंस बने हैं, ठीक है। देखिए क्या है, आप पढ़ते जाइए, देखिए क्या है, ध्यान से देखते जाइए। हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बनाती है। अब आप वही मैप को ध्यान में रखिएगा जो भी हमने आपको बताया था। हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा कौन बनाती है? ब्रह्मपुत्र नदी। हिमालय की चौड़ाई अरुणाचल प्रदेश में एक सौ पचास किलोमीटर है, जबकि कश्मीर में इसकी चौड़ाई चार सौ किलोमीटर है। ये भी हमने आपको पॉइंट डिस्कस किया था। पामीर की गांठ स्थित है, पामीर की गांठ स्थित है ट्रांस हिमालय तिब्बत में। अभी मैं आपको इसमें मैप में दिखा दूंगी कि पामीर की गांठ कहाँ है, कहाँ है? ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय तिब्बत में है पामीर की गांठ, ठीक है, याद रखिएगा। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। देखिए विश्व की सबसे तीव्र ढाल वाली चोटी जिसको बोलते हैं राकापोसी स्थित है कहाँ पे? ट्रांस हिमालय में। देखिए ट्रांस हिमालय में एक चोटी है जिसको बोलते हैं राकापोसी, ठीक है, वो सबसे तीव्र ढाल वाली चोटी है, ठीक है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। काराकोरम श्रेणी जिसे एशिया की रीढ़ कहा जाता है, कहाँ पे स्थित है? याद रखिए, मैंने बताया कहाँ पे स्थित है, अभी दिखाया था मैंने, ट्रांस हिमालय में स्थित है। सिंधु नदी भारत में गहरे गार्ज का निर्माण करती है। सिंधु नदी भारत में गहरे गार्ज का निर्माण करती है, कहाँ पे? ट्रांस हिमालय में। क्योंकि मैंने आपको बताया था, ये जैसे मान लीजिए ऐसे मैंने बताया था आपको, ये से इंडिया है, तो यहाँ से हमारे क्या है, ये वो जाती है सिंधु नदी, तो एक गहरे गार्ज का, गार्ज क्या होते हैं हमारे, एक घाटियाँ होती हैं, यानी उन्हीं का ये निर्माण कराती है। तो कहाँ करती है? ट्रांस हिमालय में। किन किन के बीच में? लद्दाख और जास्कर श्रेणी के बीच में सिंधु नदी बहती है। कहाँ पे? लद्दाख और जास्कर श्रेणी के बीच में, ठीक है, किसके बीच में? लद्दाख और, और जास्कर के बीच में ये बहती है, ठीक है। हिमालय की पूरी पर्वत श्रृंखला दर्शाती है, हिमालय की पूरी पर्वत श्रृंखला दर्शाती है युवा स्थलाकृति को। अत्यधिक ऊंचे शिखर, गहरी घाटियों तथा तेज बहने वाली नदियों से संबंधित है हिमालय पर्वत श्रृंखला, ठीक है। पताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं हिमालय के तराई क्षेत्र में, जो भी पताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं, मतलब कि इसमें पानी इतना अधिक होता है कि आप बहुत कम ऊंचाई में, यानी कि ऊंचाई नहीं मतलब कम गहराई में आप पानी पा लेंगे, ठीक है, हिमालय के तराई क्षेत्र में, ठीक है। अब आइए देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य क्या है। देखिए जो बृहद हिमालय और लघु हिमालय से अलग होता है, किसके द्वारा अलग होता है? कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। एमसीटी द्वारा अलग होता है, मेन सेंट्रल थ्रस्ट द्वारा ये अलग होता है, बृहद हिमालय और लघु हिमालय से ये अलग करता है, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए भारत की उत्तरी सीमा पर विस्तृत हिमालय भूगर्भीय रूप से युवा एवं बनावट के दृष्टिकोण से ये क्या है, नवीन वलित पर्वत श्रृंखला, जो कि अभी हमने बताया था, ये वलित पर्वत श्रृंखला का ये उदाहरण है। कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। विश्व की सबसे ऊंचा पर्वत है कौन है? हिमालय है। महान हिमालय के वलय की प्रकृति कैसी है? असममित है, ठीक है, असममित है। हिमालय अपनी वर्षा का अधिकांश भाग किससे प्राप्त करता है? दक्षिण पश्चिम मानसून से। देखिए जब मैं आपको मानसून चैप्टर पढ़ाऊंगी तब आपको बहुत अच्छे से बताऊंगी कि हिमालय हिमालय इसे कैसे प्राप्त करता है, ठीक है, ओके।
हिमालय की रचना समांतर वाले श्रेणियों से हुई है, जिसमें प्राचीनतम श्रेणी है ट्रांस हिमालय श्रेणी की, ठीक है। काराकोरम पर्वत श्रेणी भाग है किसका, ट्रांस हिमालय का। देखिए एक बार अगर आपने मैप से देख लिया है तो कितना आसान हो जाता है चीज़ों को समझने में, ठीक है। अब देखिए मध्य हिमालय, मध्य हिमालय, ठीक है। देखिए इसकी सबसे लंबी श्रृंखला है जिसको हम बोलते हैं पीर पंजाल। इसकी जो अवस्थिति है, अब जाहिर सी बात है कि बृहद हिमालय के दक्षिण में इसकी अवस्थिति है। इसका अन्य नाम क्या है, लघु हिमालय। इसको मध्य हिमालय को लघु हिमालय भी कहा जाता है। इसका जो निर्माण है मध्य मायोसीन युग में किया गया है। इसकी जो प्रमुख श्रेणियाँ हैं याद रखिएगा, पीर पंजाल है, धौलाधर है, मसूरी नागटिबा है और महाभारत है। इसकी जो ऊंचाई है, बस एक बार मोटा मोटा ध्यान रख लीजिएगा, इसकी जो ऊंचाई है पैंतालीस सौ मीटर और जो चौड़ाई है अस्सी किलोमीटर है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा आप ध्यान रख लेंगे क्योंकि अगर एग्जाम में आ जाएगा तो आप इसको आ, लगा लेंगे, ठीक है। अब देखिए हम देखते हैं शिवालिक, शिवालिक क्या और क्या बोलते हैं, बाह्य हिमालय बोलते हैं। देखिए हिमालय की सबसे बाहरी या दक्षिणी श्रृंखला को क्या कहते हैं, शिवालिक कहा जाता है। इसे बाह्य हिमालय भी कहा जाता है। मैंने आपको बताया था बाह्य हिमालय क्यों कहते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं ये हमारे बाहर की ओर है ऐसे, ठीक है, ओके। इसका जो विस्तार है पश्चिम में, पश्चिम में विस्तार क्या है, पाकिस्तान के पोटवार बेसिन से लेकर पूर्व में असम के दिहांग तक। कहाँ से है, पाकिस्तान के पोटवार बेसिन से लेकर असम के दिहांग तक इसका विस्तार है। देखिए कुछ प्रसिद्ध दून है जो कि पूछ लिया जाता है, जो देहरादून है, कोटली दून है और पाटली दून है, ये हमारे शिवालिक ही श्रेणी में है, ठीक है। शिवालिक है हिमालय की सबसे बाहरी श्रृंखला भी हमने देखा था। इसको अन्य नाम क्या है इसका, नवीन हिमालय। इसका जो निर्माण है प्लायोसीन युग में इसका निर्माण हुआ है। इसकी जो ऊंचाई है नौ सौ से ग्यारह सौ मीटर और चौड़ाई है पचास किलोमीटर लगभग इसकी चौड़ाई है। देखिए मैं आपको बता रही थी पामीर घाट कहाँ है, यहाँ पे पामीर घाट है। ये जो एरिया है ये तिब्बत का एरिया, फिर ऊपर क्या हो जाता है, चाइना के एरिया, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके ओके, ये सब आपने देख लिया, ठीक है। अब देखिए महत्वपूर्ण तथ्य और क्या है, बृहद हिमालय और लघु हिमालय से अलग होता है, अभी हमने बताया था एमसीटी द्वारा यानी मेन सेंट्रल थ्रस्ट द्वारा। लघु हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं का निर्माण हुआ है संपीड़ित तथा परिवर्तित शैलों द्वारा। लघु हिमालय में स्थित पीर पंजाल श्रेणी के प्रमुख दर्रे हैं, क्या है, है बुर्जिल एवं बनिहाल। कई बार पूछा गया है लघु हिमालय में पीर पंजाल श्रेणी के। देखिए मैं आपको पीर पंजाल श्रेणी बता देती हूँ। देखिए आप देख रहे हैं जारकर जास्कर की श्रेणी के नीचे क्या है, पीर पंजाल श्रेणी, ठीक है, इसी की मैं बात कर रही हूँ। ये पीर पंजाल जो है ये लघु हिमालय के अंतर्गत आता है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। लघु हिमालय में स्थित पीर पंजाल के प्रमुख दर्रे कौन कौन से, बुर्जिल और बुर्जिल और बनिहाल दर्रे हैं। शिवालिक को लघु हिमालय से अलग करने वाली संरचना कौन है, है मेन बाउंड्री फॉल्ट है। कौन सी, मेन बाउंड्री फॉल्ट है। शिवालिक को, शिवालिक को लघु हिमालय से ये अलग करती है। अब हम देखेंगे, देखिए ये कई बार पूछा गया है, श्रीनगर और जम्मू यानी कि जम्मू श्रीनगर सड़क मार्ग गुजरता है, कहाँ से गुजरता है, यानी कि कहाँ से, जम्मू से श्रीनगर किससे जाते हैं हम लोग, कौन से सुरंग से, जवाहर सुरंग दर्रे से होकर हम लोग जाते हैं। शिवालिक के निचले भाग, ठीक है, क्या बोलते हैं, शिवालिक के निचले भाग को कहते हैं, क्या कहते हैं, तराई या दलदली प्रवेश। अब नेक्स्ट देखते हैं, शिवालिक को उत्तर भारत के मैदान से अलग करने वाली संरचना क्या है? अभी हमने देख लिया था M F T, main frontal thrust, ठीक है, ओके, इसको याद करिएगा। देखिए थोड़ा सा आप थोड़ा से अलग पेज में लिख लेंगे तो आपको आसानी रहेगा, नहीं तो कन्फ्यूजन हो जाएगा। शिवालिक को उत्तर भारत के मैदान से अलग कौन करता है? एम एफ टी। और शिवालिक को लघु हिमालय से कौन करता है? एम, एम बी एफ, ठीक है। लघु हिमालय तथा शिवालिक के बीच स्थित लंबवत घाटी को क्या कहते हैं? पश्चिम में दून, पूर्व में द्वार, उत्तराखंड में बुग्याल बोलते हैं। क्या कहते हैं? लघु हिमालय तथा शिवालिक के बीच जो, जो लंबवत घाटी है उनको क्या बोलते हैं? पश्चिम में जो दून बोलते हैं, पूर्व में द्वार बोलते हैं और उत्तराखंड में इसको बुग्याल बोलते हैं। अब याद रखिएगा, इससे पूछे गए हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, हिमालय का प्रादेशिक विभाजन। हिमालय का प्रादेशिक विभाजन। देखिए मैं आपको एक बार मैप से बता दे रही हूँ कि पंजाब हिमालय किसको बोलेंगे और कुमाऊं हिमालय किसे बोलेंगे और नेपाल हिमालय किसे बोलेंगे और असम हिमालय किसे बोलेंगे। देखिए जो इसका वर्गीकरण है नदी घाटियों की सीमाओं के आधार पर इसका वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। मैं आपको एक तरफ मोटा मोटा दिखा दे रही हूँ। देखिए एक बार देखिए आप क्या है जो ये देखते हैं हम लोग डायग्राम से। देखिए ये जो है हमारा यहाँ से यहाँ तक जो विस्तार है यहाँ पे पंजाब हिमालय होता है और यहाँ से यहाँ तक जो विस्तार है ये हमारा कुमाऊं हिमालय होता है और यहाँ से यहाँ तक जो हमारा विस्तार है ये हमारा नेपाल हिमालय इसको बोलते हैं, ठीक है, नेपाल हिमालय बोलते हैं। और यहाँ से यहाँ तक का विस्तार है बोलते हैं इसको असम हिमालय बोलते हैं, यहाँ से यहाँ तक का विस्तार को असम हिमालय। अब हम देखेंगे क्योंकि अभी हमने बताया था कि नदियों के नदियों नदी घाटियों के आधार पर इसका हम वर्गीकरण कर रहे हैं। देखिए जो पंजाब हिमालय है यहाँ पर कौन सी नदी होती है, अभी हमने बताया था सिंधु नदी होती है और यहाँ पे जो हमारी नदी होती है सतलुज नदी। देखिए एग्जैक्टली वो मैंने आपको नहीं बताया है क्योंकि आप क्या है तो मैप से देख लीजिएगा, मैं आपको मोटा मोटा आपको बता रही हूँ, ठीक है। यहाँ से यहाँ पे क्या है सिंधु नदी से नदी से हमारा सिंधु नदी और सतलुज के जो मध्य हमारा जो मध्य जो हिमालय भाग है उसको हम बोलते हैं पंजाब हिमालय। और देखिए सतलुज यहाँ पे कौन सी पाई जाती है नदी, यहाँ पे काली नदी पाई जाती है। कौन सी पाई जाती है? काली नदी। और यहाँ पे पाई जाती है तीस्ता नदी और यहाँ पे पाई जाती है दिहांग नदी, ठीक है। अब देखते हूँ, देखो जो हमारा सिंधु नदी से सतलुज के बीच के जो मध्य हिमालय भाग है उसको बोलते हैं पंजाब हिमालय। देखिए आपको कुछ भी याद रटना नहीं है, आप सिर्फ मैप देखते जाइए, ठीक है। और अगर हम बात करें का, अगर हम बात करें कुमाऊं हिमालय की तो सतलुज से सतलुज से और काली नदी के जो बीच हिमालय भाग है उसको बोलते हैं कुमाऊं हिमालय। और अगर हम बात करें नेपाल हिमालय के तो जो काली से काली से तीस्ता के बीच में जो भाग होता है हिमालय भाग उसको हम लोग बोलते हैं नेपाल हिमालय, ठीक है। असम हिमालय किसको बोलते हैं? असम हिमालय जो तीस्ता से दिहंग के बीच जो हिमालय भाग है उसको हम लोग बोलते हैं असम हिमालय। समझ में आ गई? एक बार एक बार और आपको बता दूं, देखिए अभी हमने आपको बताया है कि जो हमारा जो हमारा सिंधु नदी से लेकर सतलुज तक का जो हमारा मध्य हिमालय भाग है उसको हम लोग बोलते हैं पंजाब हिमालय, ठीक है, पंजाब हिमालय। और जो सतलुज से काली नदी के बीच जो हिमालय भाग है उसको बोलते हैं कुमाऊं हिमालय। एक बार क्वेश्चन से बना हुआ है कि कौन से किसको कुमाऊं हिमालय बोलते हैं या किसको पंजाब हिमालय बोलते हैं, ठीक है। और काली से तीस्ता के बीच को क्या बोलते हैं? नेपाल हिमालय। और तीस्ता से देहंग के बीच को क्या बोलते हैं? असम हिमालय, ठीक है, ओके। अब तो आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो ही गए होंगे। देखिए आइए देखिए पश्चिम से पूर्व की बात कर रहा है। देखिए जो पंजाब हिमालय है किससे है? सिंधु नदी और सतलुज नदी के मध्य स्थित हिमालय भाग को बोलते हैं। वही हम कुमाऊं हिमालय की बात करें, सतलुज नदी से काली नदी के मध्य जो स्थित हिमालय भाग है उसको बोलते हैं कुमाऊं हिमालय। और जो नेपाल हिमालय है, काली नदी से तीस्ता नदी के मध्य जो हिम, स्थित हिमालय भाग है उसको बोलते हैं नेपाल हिमालय। और असम हिमालय जो है तीस्ता नदी और दिहंग नदी के मध्य जो हिमालय भाग है उसको बोलते हैं असम हिमालय। अब आइए देखते हैं कुछ परीक्षा उपयोगी तथ्य क्या है। देखिए कुमाऊं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? नंदा देवी। क्या है चोटी का नाम? नंदा देवी। कुमाऊं हिमालय के पश्चिमी और पूर्वी भाग को कहते हैं। कुमाऊं हिमालय के पश्चिमी क्या बोलते हैं? गढ़वाल हिमालय। और पूर्वी भाग को क्या बोलते हैं? ये कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय की प्रमुख चोटियां हैं, ये कई बार पूछा गया है। क्या? बद्रीनाथ, केदारनाथ, त्रिशूल, गंगोत्री, नंदा देवी, ये कुमाऊं हिमालय की चोटियां हैं। भीमताल और सातताल झीलें स्थित हैं नैनीताल उत्तराखंड में। हिमाचल हिमाचल पर्या पर्यायवाची है मध्य हिमालय का। जो हिमाचल है पर्यायवाची है मध्य हिमालय का। जो हिमाचल आप देख रहे हैं, हिमाचल आप जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या है, ये मध्य हिमालय का क्या है, ये ठीक है पार्ट है। आप देखते हैं यह मध्य हिमालय में आता है। हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बनाने वाली नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी है। असम हिमालय विस्तृत है तिब्बत या चीन में, तिब्बत या चीन में, अभी देखा सिक्किम में, असम में, अरुणाचल प्रदेश और भूटान में, ठीक है, असम हिमालय विस्तृत है। नेपाल हिमालय से संबंधित प्रमुख चोटियाँ कौन कौन सी हैं? धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गौरी शंकर और माउंट एवरेस्ट। ये नेपाल, माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, याद रखिएगा, ठीक है। हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी नमचा बरवा स्थित है तिब्बत में। कहाँ स्थित है? तिब्बत में, अरुणाचल प्रदेश की निकट निकट ही सीमा बनाती है, ठीक है। नामचा बरवा कहाँ है? ये ये तिब्बत में है, ठीक है। ये उससे आप देख रहे हैं नामचा बरवा यहाँ पे ही है, ठीक है। ये हमारा देख रहे हैं, ये हमारा चलते थोड़ा इससे यहाँ पे हल्का तिब्बत में क्या नामचा बरवा है, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्या देखते हैं, उत्तर भारत का विशाल मैदान, ठीक है। देखिए जो उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है एक विस्तृत समतल भूक्षेत्र है। क्या है? एक विस्तृत समतल भूक्षेत्र है जिसकी ऊंचाई अपेक्षाकृत कम है। यह भारतीय हिमालय के अक्ष के समानांतर पूर्व से पश्चिम में विस्तृत है, ठीक है। देखिए जो इसका विस्तार है आप देख सकते हैं, पश्चिम में सिंधु नदी तक है और पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी तक, यानी कह सकते हैं कि इसका विस्तार पश्चिम सिंधु नदी से ब्रह्मपुत्र नदी तक है। इसकी जो लंबाई है पश्चिम से पूर्व की लंबाई कितनी है? बत्तीस सौ किलोमीटर है और चौड़ाई है एक सौ पचास से तीन सौ किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। इसकी जो औसत ऊंचाई की बात करें 50 से 150 मीटर तक है, ठीक है। इसकी जो जलवायु है कृषि कार्य के विकास में सहायक है। इसका जो निर्माण है सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा सहायक नदियों के अवसादों के निषेचन से हुआ। मैंने आपको बताया है कि जब कोई नदी बहती है तो वो अपने साथ ढेरों बालू लाती है, बालू कण, छोटे छोटे कण, पत्थर, ठीक है, ये सब बहा कर अपने साथ ले आती है और धीरे धीरे जैसे जहाँ से नहीं बह पाती है वहाँ पर इकट्ठे करते चली जाती है। तो उसी से हमारा क्या बना है, है मैदान बन गया है, ठीक है, ओके, उसी अवसादों के नीचे पर से मैदान बन गया। अब हम देखते हैं उत्तर भारत के मैदान का विभाजन उच्चावच एवं भौतिक आधार पर, ठीक है।
उच्चावच एवं भौतिक आधार पर देखेंगे और प्रादेशिक आधार पर भी देखेंगे। देखिए भौतिक आधार पर क्या देखेंगे, भाबर, तराई, बांगर, खादर, डेल्टा, ठीक है। देखिए इन सब की विशेषता मैं आपको मैं आपको विशेषता ये सब डिटेल बाद में बताऊंगी। बाद में जब मैं पढ़ाऊंगी आपको, मिट्टियाँ पढ़ाऊंगी तब मैं आप सबको इसमें डिस्कस कर दूंगी, ठीक है। और प्रादेशिक आधार के बाद के बारे में बात कर रहे हैं, पंजाब हरियाणा का मैदान, गंगा का मैदान, राजस्थान का मैदान और ब्रह्मपुत्र का मैदान है, ठीक है। अब देखते हैं दोआब। देखिए दोआब क्या बोलते हैं, दोआब किसे बोलते हैं, ठीक है। देखिए जब हमारे मान लीजिए मान लीजिए यहाँ पे नदी है हमारी, दो नदी है, जैसे मान लो नदी है ब्यास और सतलुज है, तो इनके बीच में जो स्थान होते हैं इन भूमि को, इसको बोलते हैं दोआब बोलते हैं। कहने का मतलब है दो नदियों के बीच में स्थित भूमि को क्या बोलते हैं, दोआब बोलते हैं। आप ध्यान रखिएगा। देखिए क्या है, दो नदियों के बीच स्थित भूमि को दोआब कहते हैं। बीच दोआब किसको बोलते हैं, बी से ब्यास, स सा, आप ध्यान रखिएगा सतलुज के मध्य। देखिए बारी, इसी नाम से ही पता चल पा रहा है, बा से मतलब ब्यास हो जाएगा, रा, रा से मतलब रावी के मध्य, रचना रा से रावी, चा से मतलब चिनाब के मध्य, चाज चाज दोआब चिनाब और झेलम के मध्य। अगर एग्जाम में आ जाएगा तो आप लगा लेंगे, इतनी इतनी मैं आपको मांग लेकर चल रही हूँ, ठीक है। सिंधु सागर दोआब किसको बोलते हैं, सिंधु और झेलम के मध्य। सिंधु सागर दोआब याद रख लीजिएगा, किसको बोलते हैं, सिंधु और झेलम के मध्य क्या बोलते हैं, सिंधु सागर दोआब। क्या है, देखिए बीच किसको बोलते हैं, ब्यास सतलुज के मध्य, बारी किसको बोलते हैं, ब्यास रावी के मध्य, रचना किसको बोलते हैं, रचना दोआब, रावी चिनाब के मध्य, चाज दोआब चिनाब झेलम के मध्य, सिंधु सागर दोआब सिंधु झेलम के मध्य, ठीक है, ओके। देखिए ये जो दक्षिण की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, थोड़ा सा थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं इसको आप नेक्स्ट डे कंटिन्यू करूँगी, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना करते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए और अपना फीडबैक जरूर शेयर करिए, ठीक है। Okay friends, thank you.